हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Helping Housewife में। कहिए कैसे हैं आप? I hope आप सब अच्छे होंगे। और कमेंट में जय माता दी जरूर लिखिए, क्योंकि आज नवरात्रि का दूसरा दिन है, नवरात्रे चल रहे हैं और ब्रह्मचारिणी माँ का दिन है। तो मैं करा रही हूँ आपको अपने मंदिर के दर्शन। ये जोत जल रही है और मेरे हस्बैंड पूजा कर रहे हैं और एक साइड में छोटा सा मंदिर भी है, वो हमारे कुल देवता का मंदिर है। हमने मंदिर कोई स्पेशल अलग से नहीं बनाया हुआ है, हमारा ये रेंट का घर है, तो हमने इसी पर ही टेबल लेकर एक छोटी सी टेबल पर ही अपने भगवान जी को स्थापित किया हुआ है। चलिए बात करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, नवरात्रि शुरू हो चुके हैं और आज नवरात्रि का दूसरा दिन है। मैंने कल भी साड़ी पहनी थी, अब पूरे नवरात्रि में साड़ी पहनूंगी। और ये मेरी साड़ियाँ मैंने काफी दिनों से बेड में पटक रखी थी, बिल्कुल भी पहनने का मन नहीं करता था, लेकिन मैंने अब ये निकाल के अलम-, अपनी अलमारी में लगाई हैं। अब मैं इनको डेली एक साड़ी जरूर पहनूंगी, कोई सी भी पहनूं, चाहे थोड़ी देर के लिए पहनूं, लेकिन नवरात्रों में मैं ये साड़ियाँ जरूर पहनूंगी। ये मेरी अलमारी है, अभी खाली पड़ी है, अभी मैंने इसमें ज़्यादा सामान लगाया नहीं है, अभी इसमें सामान सेट करना है क्योंकि अलमारी अभी दो चार दिन पहले ही आई है, इसलिए ये खाली पड़ी थी और मुझे टाइम नहीं मिला था लगाने का। अब मैं इसमें सामान लगाऊंगी। ये हमारी कोई नई न्यू अलमारी नहीं है, हमने ये किसी की पुरानी ही अलमारी हमने अभी ली है। जब हम अपने रेंट का घर है ये हमारा, रेंट के घर से जब हम अपने घर में जाएंगे, जब हम नई अलमारी जरूर खरीदेंगे। वैसे हम इस रैक में अपने कपड़े रखते हैं, अपना सामान रखता है, रखे रखते हैं, जो कि इतना बुरी तरह भरा हुआ है ये हमारा रैक। कितना भी इसमें सामान रख लो, कितना भी सेट कर लो, लेकिन अगले ही दिन ये ऐसे भर जाता है रैक कि हमने पता नहीं कितने दिन से इस रैक को सेट ही नहीं किया है। देखिए ये हमारा रेंट का घर है, जिसको हमने ज़्यादा हम सुव्यवस्थित नहीं रख पाते हैं। यहाँ एक भी अलमारी नहीं है, सब सामान हमारा ऐसे ही रखा जाता है, सिलेंडर भी। एक रैक ये है, एक ये है, ऐसे ही हमारा सामान रखा हुआ है। ये बहुत हमारी मजबूरी है कि हम एक अपने घर से अपना खुद का घर छोड़कर एक किराए के घर में हमें आना पड़ा। बहुत ही ज़्यादा दुर्भाग्यपूर्ण बात है ये। पता नहीं अब हमारा अपना घर कब होगा। प्लीज़ मेरे लिए दुआ कीजिए, मेरे लिए भगवान से ज़रूर इन नवरात्रों में कामना कीजिए कि मुझे अपना घर जल्दी से जल्दी मिल जाए। आशा करती हूँ मेरी ये वीडियो आपको ज़रा सी भी अच्छी लगी होगी या ज़रा सी भी हेल्पफुल लगी होगी, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक व शेयर कीजिए और प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए ताकि मैं आगे बढ़ सकूँ।
ये हमारे कपड़े सुखाने का स्टैंड है। कपड़े इस पे देखिए इतने भरे हुए सूखते हैं। हमारे घर में कपड़े सुखाने की भी जगह नहीं है बिल्कुल भी। ये हमारी छोटी सी किचन है, बहुत ही ज़्यादा छोटी सी किचन। आई होप जब मेरा अपना घर होगा तो बहुत बड़ी किचन हमारे पास होगी, जिसको मैं बहुत अच्छे से सेट कर पाऊंगी। इसमें ऐसे ही सामान हम रखते हैं, ज़्यादा हम इसको सजा नहीं सकते क्योंकि जिनका ये घर है उन्होंने मना किया हुआ है इसमें ज़्यादा सामान लगाने को, अलमारी वगैरह लगाने को। और ये मेरा बेडरूम है। ये मेरे बच्चों का कैरम बोर्ड है। ये स्टडी टेबल है जो पूरी तरह से बेकार हो चुकी हुई है, लेकिन बच्चे फिर भी इससे खेलते हैं। लूडो खेलने के लिए सिर्फ ये रखी हुई है और किसी यूज़ की नहीं है। और मेरे बच्चों के पास ये कैरम बोर्ड है। आज के टाइम में किस किस के घर में कैरम बोर्ड है, प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आज के समय में कैरम बोर्ड से कौन कौन खेलता है। मैंने भी शौक शौक में अपने बच्चों को कैरम बोर्ड दिलाया था, लेकिन बच्चों ने सिर्फ और सिर्फ चार पांच दिन ही बच्चों ने खेला। अब ऐसे ही ये रखा रहता है साइड में एक कोने में, जिसे बच्चे ना खेलते हैं। मेरे बच्चे स्कूल गए हुए हैं और अब मैं अपने बेटे को स्कूल से लेने जा रही हूँ, जो घर के पास में ही है, सिर्फ पाँच मिनट का रास्ता है। तो चलिए चलते हैं स्कूल अपने बेटे को लेने। ये रास्ता है, तो मैं आके आपसे बात करती हूँ। स्कूल से आने के बाद मैंने बच्चों को खाना खिलाया और जो छोटे मोटे काम थे वो करा के बच्चों को ट्यूशन भेजा। अब ये मेरा बेटा ट्यूशन से आ चुका है और बज रहे हैं शाम के पाँच और ये अपना स्कूल का होमवर्क कर रहा है जो इसकी मैडम ने दिया है। ये इतना परेशान करता है ना पढ़ाई करने में, इसको कुछ समझ नहीं आता। मैं दस बार समझा देती हूँ मगर इसको कुछ समझ नहीं आता। और इसके बाद मैं आ जाती हूँ अपनी किचन में चाय बनाने, क्योंकि चाय का टाइम हो चुका है, शाम के पाँच बज चुके हैं। सबसे पहले जल्दी जल्दी मैं आके अपनी किचन को साफ़ कर लेती हूँ, फिर मैं चाय बनाने के लिए चढ़ा देती हूँ। और चाय बनाने का मेरा तरीका कुछ अलग ही है। पहले सब लोग पानी डालते हैं, फिर चीनी पत्ती डालते हैं, इलायची अदरक डालते हैं। मैं क्या करती हूँ, मेरा हिसाब उल्टा है। पहले मैं पानी डालती हूँ, फिर दूध साथ के साथ ही डाल देती हूँ, फिर उसमें चीनी पत्ती अदरक वगैरह जो भी डालना होता है वो मैं बाद में डालती हूँ।
और मेरी आदत है, मैं जब तक इलायची और अदरक को अच्छे से ना कूट लूँ, जब तक उसका अच्छे से कचुम्बर ना निकाल दूँ, वो चिल्लाने लग जाए कि मेरी जान छोड़ दे अब तो अब तो मुझे छोड़ दे, अच्छे से कूट दिया। जब तक मैं उसे कूटती ही रहती हूँ, तब उसमें चाय, तब उसको चाय में डालती हूँ, तब मुझे स्वाद आता है चाय में। वरना एक दो बस मार के ऐसी जब लोग डाल देते ना, उस चाय में स्वाद भी नहीं आता। चाय में अच्छे से कूट के अदरक को डालोगे, तभी उस चाय में और दूसरी चाय में फ़र्क आप दोनों चाय में बना के देखो आपको, बहुत ही अलग फ़र्क होता है और इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है। आप ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। अगर आप कहेंगे तो मैं स्पेशल अलग से इस पर स्पेशल वीडियो भी बना दूँगी शॉर्ट्स में। और ये चाय बन चुकी है और मैंने छान ली है। <laughs> मैं रिकॉर्ड करना रह गया चाय छानते हुए। तो लीजिए चाय तैयार है, आप आ जाइए, जल्दी जल्दी बिस्किट खा लीजिए। मैं जब तक बिस्किट को डिप करके ना खाऊं ना चाय में, मुझे बिस्किट में टेस्ट ही नहीं आता। सूखा सूखा बिस्किट मेरे गले में अटकता है और मुझसे खाया ही नहीं जाता। आप बताइए कमेंट में कि आप बिस्किट कैसे खाते हैं। आशा करती हूँ मेरा ये व्लॉग आपको पसंद आया होगा। ये मेरा फर्स्ट व्लॉग है जो मैंने फर्स्ट टाइम इतना लंबा शूट करके मैंने ये व्लॉग बनाया है। आशा करती हूँ मेरी ये वीडियो आपको ज़रा सी भी अच्छी लगी है, ज़रा सी भी पसंद आई है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर।